Very good morning modern stars, how are you all? I hope you all are good and you all are safe also. आज हम पढ़ते हैं कंप्यूटर में लेसन टू का part 4। प्रीवियस वीडियो में हमने कंप्यूटर का लेसन टू का part 1, part 2, part 3 कंप्लीट कर लिया था। ओके, चलिए देखते हैं हम part 4 में क्या पढ़ने वाले हैं और हमने आज अभी तक कहाँ तक पढ़ा था। Okay, first of all everyone open your computer book. सारे स्टूडेंट अपनी कंप्यूटर बुक ओपन करेंगे मेरे साथ साथ। हम लेसन 2 की रीडिंग कर रहे थे। लेसन 2 में हमने होम्स पढ़ लिया था कि होम्स में कंप्यूटर का क्या यूज़ है, होम्स में घरों में क्या यूज़ करते हैं हम, गेम खेलते हैं, उसमें ड्राइंग करते हैं, प्लस माइनस यानी सम सॉल्व करते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, उसमें कार्टून्स एंड मूवी देख सकते हैं, लेटर टाइप कर सकते हैं और मैसेजेस सेंड कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्या हमने पढ़ा था। स्कूल में कंप्यूटर का यूजेस देखा था कि स्कूल में क्या-क्या करते हैं, पेपर बना सकते हैं, चैप्टर की स्टडी करते हैं, उनसे रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं स्टूडेंट्स का। शॉप्स में क्या-क्या करते हैं, शॉप्स में बिल प्रिपेयर की जाती है, बिल प्रिंट की जाती है और कस्टमर डिटेल या फिर आइटम्स की डिटेल जो रखी जाती है वो कहाँ रखी जाती है, कंप्यूटर में। ओके, और हमने बैंक्स में भी पढ़ लिया था, बैंक में क्या करते हैं, कस्टमर्स के रिकॉर्ड रखने के लिए, है ना, और मनी कैलकुलेट करने के लिए और अमाउंट कितना है क्या है रिकॉर्ड उसका सम करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए, सब काम के लिए किसका यूज़ होता है, कंप्यूटर का। इसके बाद आज हम पढ़ते हैं कंप्यूटर का यूज़ कहाँ, हॉस्पिटल्स में। हॉस्पिटल्स में क्या होता है, पहले रीडिंग करते हैं। H O S hos, P I P hospi, T A L S tals, hospitals. आगे T O two K double E P keep, R E C O R record, D S records, O F off, P A Y pay, M E N T N payment, P A Y pay, M E N T ment payment. To keep records of payment मतलब पेमेंट्स का रिकॉर्ड रखने के लिए, यानी हॉस्पिटल में जो पेशेंट आते हैं उनकी मतलब दवाओं का पेमेंट जो देते हैं, पैसे देते हैं, उसका रिकॉर्ड रखने के लिए। दूसरा क्या है, T O two S T O R E store, A N D and S A V E save, E M P L O Y employ, double E S employees, I N F O R infor, M A T I O N mation information. वहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके, उनकी इंफॉर्मेशन रखने के लिए कि मतलब कौन सा एम्प्लॉय किस एरिया से आता है, उसका फ़ोन नंबर क्या है, उसने क्या पढ़ाई कर रखी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन कहाँ सेव होती है हॉस्पिटल्स में? कंप्यूटर में। उसके आगे T O to K double E P keep P A T I E N T S patients R E C O R D S records to keep patients records और पेशेंट्स का क्या करने के लिए? रिकॉर्ड रखने के लिए। तो कंप्यूटर में क्या क्या यूज़ होता है हॉस्पिटल में कंप्यूटर का? To keep records of payment payment का रिकॉर्ड रखने के लिए। To store and save employees information employees की इंफॉर्मेशन रखने के लिए। And to keep patients record और जो उनके पेशेंट्स होते हैं, उनका रिकॉर्ड रखने के लिए। अदर भी यूजेस होते हैं, इतने आपको समझाए गए हैं। ओके अब हम आते हैं, देखते हैं आज का हमारा होमवर्क क्या है। अपना होमवर्क देख लो। आज आपको होमवर्क में टिक द करेक्ट ऑप्शन करना है। Only tick the correct option वो भी बुक में आपको करना है। ओके पहला क्या है देखते हैं। कई सारी पिक्चर्स बनी हुई है, इनमें से एक पिक्चर्स करेक्ट होगी। जो पिक्चर करेक्ट होगी उसमें टिक करना है, बाकी सब क्रॉस रहेगी। पहला है which one of the following activities can not be done on computer इनमें से कौन सी ऐसी एक्टिविटी है जो कंप्यूटर में नहीं की जा सकती है? फर्स्ट में देखो कुकिंग हो रही है, क्या कुकिंग कंप्यूटर में हो सकती है? नो तो इसी पे क्रॉस करना है। Which can not be done on computer मतलब कौन सी नहीं हो सकती है, जो नहीं हो सकती उस पर टिक करिएगा, ठीक है? तो कुकिंग ही है जो नहीं हो सकती, उस पर हम टिक कर लेते हैं। बिकॉज़ ये कंप्यूटर में गेम प्ले कर रहा है या कुछ भी कर रहा है, ये तो हो सकता है, तो ये वाली एक्टिविटी रॉन्ग है कि मतलब ये नहीं हो सकती। म्यूज़िक भी सुना जा सकता है, ठीक है? तो कौन सी एक्टिविटी नहीं हो सकती कंप्यूटर में? कुकिंग वाली। इस लाइन के अकॉर्डिंग जो करेक्ट पिक्चर होगी वही उसी पे टिक करना है। तो लाइन में पूछ रहा था कौन सी एक्टिविटी नहीं हो सकती, तो ये वाली नहीं हो सकती एक्टिविटी, ये वाली, और ये करेक्ट पिक्चर है, तो फर्स्ट में टिक करिएगा। नेक्स्ट है which of the following activity can be done on computer. इनमें से कौन सी एक्टिविटी कंप्यूटर में हो सकती है? फर्स्ट में स्किपिंग कर रही है लड़की, मतलब रस्सी कूद रही है, नहीं हो सकती ना कंप्यूटर में, तो ये क्रॉस। सेकंड में ईटिंग, ईटिंग भी कंप्यूटर में नहीं हो सकती। हाँ, कंप्यूटर में स्टडी या फिर फाइल बनाना कुछ भी ये लड़की कर रही है तो हो सकती है, तो इस पर टिक करिएगा। थर्ड वाले बॉक्स के अंदर ही करना सब। नेक्स्ट है which one of the following games is played on computer. इनमें से कौन सा गेम कंप्यूटर में खेल सकते हैं हम? ये खेल सकते हैं? नहीं। फुटबॉल? नहीं।
और चेस, चेस कंप्यूटर में होता है ना, तो चेस पे टिक करिएगा। Okay, next which one of the following is a calculator. इनमें से कौन सा एक कैलकुलेटर है, इनमें से कौन सा कैलकुलेटर है, पहचान रहे होगे सब पिक्चर को। तो फर्स्ट पिक्चर कैलकुलेटर की है, बाकी ये दोनों कैलकुलेटर नहीं है। ओके, तो समझ गए आप कि आपका होमवर्क क्या है। आपको tick the correct option book में ही फिल करना है। पेज नंबर 16 पे है आपका tick the correct option. Tick the correct option में फर्स्ट में फर्स्ट पिक्चर पे टिक करना है, सेकंड क्वेश्चन में लास्ट वाले पे, थर्ड क्वेश्चन में भी लास्ट वाले पे, और फोर्थ क्वेश्चन में कैलकुलेटर फर्स्ट पिक्चर पे। ओके, आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा, आपको अपना होमवर्क भी समझ में आ गया होगा। आप इतना कंप्लीट करके व्हाट्सअप ग्रुप पे सेंड करिएगा। जिस स्टूडेंट को जो भी प्रॉब्लम होगी वो अपनी प्रॉब्लम व्हाट्सअप पे शेयर करेगा। Okay, thank you and have a nice day.